Hello doston khempur repair YouTube channel Mein aapka बहुत बहुत swagat hai. दोस्तों आज हमारे पास आप देख सकते हैं ये एक 4440 का BOARD है और दोस्तों इस BOARD में प्रॉब्लम ये है कि इसकी आप देख सकते हैं wiring वगैरह बिल्कुल भी नहीं की हुई है, wiring इसकी सारी टूट गई है और हमारे पास ये रिपेयर के लिए आया है। तो दोस्तों आज हम इसकी कंप्लीट wiring करेंगे और मैं आपको इसके कनेक्शन वगैरह बताऊंगा और आपको ये भी बताऊंगा आप इस BOARD को कैसे रिपेयर कर सकते हैं, क्या-क्या इसमें प्रॉब्लम आती है, कौन-कौन से इसके कंपोनेंट होते हैं। दोस्तों अगर आपके पास इस तरह का BOARD है 4440 का double IC में और आप इसको रिपेयर करना चाहते हैं तो फिर आप इस video को देखें, नहीं तो आप इस video को स्किप करके जा सकते हैं, ये video आपके काम का नहीं है। अब दोस्तों चलिए हम बात करते हैं कि इस BOARD में मेन प्रॉब्लम क्या आती है और हम इसको कैसे ठीक कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर इसमें काफी सारी प्रॉब्लम होती हैं और वो सारी प्रॉब्लम्स मैं आपको इस video में बताऊंगा। इसकी wiring भी करके मैं आपको दिखाऊंगा कि इसकी wiring को हमें किस तरह से करना है। तो चलिए दोस्तों इस video को शुरू करते हैं।
दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो हमारे पास 4440 का BOARD है दोस्तों double IC वाला, इस BOARD में आप देख सकते हैं कि इसकी कंडीशन काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। यहाँ पर इसका कैपेसिटर आप देख सकते हैं यहाँ पर लूज़ हो गया है, इस साइड से प्रिंट भी टूट गए हैं। इसके साथ ही ये कैपेसिटर भी यहाँ पर अलग हो गया है। यहाँ पर ये किसी मैकेनिक ने इसकी सोल्डिंग की है जो कि अच्छी तरह से नहीं की है। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं इसको थोड़ा सा यहाँ पर साफ कर लेता हूँ। इसकी जो ये सोल्डरिंग वगैरह ख़राब है इसको आयरन से पहले इसको मैं ठीक कर लेता हूँ। आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर हमने इसका जो कैपेसिटर है उसको अच्छी तरह से लगा लिया है, इस कैपेसिटर को भी लगा लिया है और इस किट में जो भी ड्राई सोल्डरिंग थी उसको अच्छी तरह से यहाँ पर सोल्डरिंग कर लिया है। अगर इसमें हमिंग की आवाज़ आती है, काफ़ी ज़्यादा आती है, तो दोस्तों ये ज़्यादातर कैपेसिटर की वजह से होती है या फिर डायोड की वजह से होती है। ये चीज़ आप ध्यान रखें। और ये हमेशा जो है वो आप जब एसी वोल्ट पर लगाएंगे तभी हमिंग आएगी। अगर डीसी वोल्ट से आप इसको चलाएंगे तो इसमें हमिंग नहीं आती है। डीसी वोल्ट से हमिंग आपको तभी आएगी जब आपने यहाँ पर जो इनपुट की वायर है उसमें अगर आपने अर्थिंग की वायर यानी कि ग्राउंड की वायर अगर नहीं लगाई है तब आपको डीसी पर हमिंग है वो आएगी 12 वोल्ट से चलाने पर। लेकिन अगर आप लाइट से चलाते हैं एसी वोल्ट ट्रांसफार्मर को लगा के उसके बाद हमिंग आती है तो आप इस कैपेसिटर या फिर डायोड को चेक कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों इसके साथ कई बार प्रॉब्लम ऐसी आती है जैसे कि आपकी जो आवाज़ है वो पिरपिराती है या फिर आवाज़ थोड़ी कम हो जाती है, या फिर एक आईसी में ज़्यादा आवाज़ होती है एक में कम होती है, या फिर आपकी एक आईसी ज़्यादा गर्म होती है एक आईसी कम गर्म होती है। तो दोस्तों ये सारी प्रॉब्लम्स जो हैं ये इन दो आईसी की वजह से ही होती हैं। अगर आईसी में किसी तरह की आईसी आपकी हीटिंग करती है तो जाहिर सी बात है कि वो वोल्ट ज़्यादा लेगी, यहाँ पर वोल्ट ड्रॉप होंगे और आपके जो आवाज़ है वो कम हो जाती है ऑटोमेटिक से, ठीक है। तो इस कंडीशन में आप क्या करें कि एक आईसी का यहाँ पर जो ये जंपर लगा होता है आप इसको यहाँ पर हटा दें, ठीक है। हटाकर आप दूसरी आईसी को चेक करें कि उसकी साउंड जो है वो बिल्कुल ठीक है, क्लियर है या उसमें भी कोई प्रॉब्लम है। तो एक एक करके आप दोनों आईसी को चेक करें, पहले इसके जंपर हटाएं, इसको चेक करें, फिर इसके हटाएं, इसके लगाएं और इसको चेक करें, ठीक है। ऐसे करके आप पता कर सकते हैं कि आपकी आईसी ख़राब है या सही है बिना आईसी को निकाले। ये बहुत आसान तरीका है। यहाँ पर हम एक एक वायर ट्रांसफार्मर की लगाएंगे और इसके बाद दोस्तों अगर हमें इस पर यहाँ पर डीसी सप्लाई देना है बैटरी 12 वोल्ट की, तो वो आप इस कैपेसिटर पर यहाँ पर डायरेक्ट लगा सकते हैं, माइनस और प्लस, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर माइनस, यहाँ पर प्लस आएगा। इसके बाद हमारी जो स्पीकर की वायरिंग आएगी दोस्तों वो कुछ इस तरह से आएगी। हमारी एक वायर आपको यहाँ लगा देना है और दूसरी वायर आपको यहाँ लगा देना है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो प्लस 12 वोल्ट का प्रिंट है, ठीक है। यहाँ पर ये आप देख सकते हैं एक जंपर है, दूसरा जंपर यहाँ पर है, ठीक है। यहाँ से यहाँ को गया है और यहाँ से यहाँ पर गया है। यहाँ पर आप देख भी सकते हैं ये वाला जंपर, ठीक है, यानी कि one two three four, four number की पिन पर यहाँ पर सप्लाई आई है और जो one two three, three number की पिन स्पीकर की है, फोर बारह वोल्ट सप्लाई की है और फाइव नंबर की पिन स्पीकर की है, ठीक है। तो थ्री और फाइव जो है वो स्पीकर की है और फोर नंबर की पिन जो है वो डीसी बारह वोल्ट सप्लाई की है। इस तरह से इस कनेक्शन को किया जाता है। और दोस्तों यहाँ पर जो इसकी वॉल्यूम की वायर है वो आपको किस तरह से लगाना है ये भी आप समझ लीजिए। आप यहाँ पर जो है वो देख सकते हैं, यहाँ पर आपको एक जंपर मिलता है जो कि प्रिंट हमारा आता है, यहाँ पर ये होता हुआ, ठीक है। और ये कहाँ गया है दोस्तों, ये आया है यहाँ पर जंपर लगा दिया है और वैसा ही सेम जंपर जो है वो यहाँ पर दे दिया गया है जो कि इस साइड में है ये वाला, ठीक है। तो ये दो जंपर जो हैं दोस्तों ये इसके वॉल्यूम के हैं और जो कि यहाँ पर एक आप देख सकते हैं ये आया है ये वाला और दूसरा जो है वो ये आया है, यहाँ से होते हुए गया है, ठीक है। यानी कि पिन इस वाली पिन पर लास्ट से पहली पिन पर और यहाँ पर भी लास्ट से पहली पिन पर ही ये जंपर आया है। जो वॉल्यूम की वायर है वो आपने देख ली, वॉल्यूम इनकी यहाँ पर लगाना है। दोस्तों ये दो चैनल लेफ्ट और राइट के होते हैं। यहाँ पर आप इसकी देख सकते हैं one two three four five six, ठीक है। सिक्स वायर एक चैनल की आ गई बेस और ट्रेवल्स की, सिक्स वायर दूसरे चैनल की आ गई बेस और ट्रेवल्स की। तो इस तरह से हम इसके बेस के और ट्रेवल्स के जो हैं वो वॉल्यूम लगाए जाते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप डबल वाले वॉल्यूम का यूज़ कर सकते हैं या फिर आप सिंगल सिंगल वाले वॉल्यूम का भी यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों हम जो इसमें ऑडियो एक्स की देंगे या फिर ब्लूटूथ की ऑडियो देंगे तो वो हम यहाँ पर देंगे। ये लास्ट में जो यहाँ पर दो रेजिस्टेंस यहाँ पर लगे हुए दिख रहे हैं तो यहाँ पर आप ऑक्स की पिन भी लगा सकते हैं और ब्लूटूथ कार्ड की सप्लाई भी आप इन दो रेजिस्टेंस पर दे सकते हैं।
यहाँ पर आप ध्यान रखें लेफ्ट और राइट के चैनल हैं, चाहे तो आप इस पर दे दें या इस पर दे दें। इसके साथ आपको जब यहाँ पर वायर कनेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आपको ग्राउंड की वायर ज़रूर लगाना है, जो कि हमारे ग्राउंड से अटैच होती है। तो ग्राउंड आपको पता है यही है, ठीक है। अगर आप ग्राउंड की वायर नहीं लगाएंगे तो इसमें ऑडियो क्लियर भी नहीं आएगी और हमिंग बहुत ज़्यादा आएगी। तो दोस्तों इस तरह से ही इसके कनेक्शन को किया जाता है।
Fifteen minutes later.
देखिए दोस्तों, जैसा मैंने आपको बताया था वैसे ही कनेक्शन इसके कर लिए हैं। देखिए यहाँ पर जो हमने ये कनेक्शन किया है ये ऑडियो के लिए किया है। यहाँ पर हम ऑडियो को देंगे इसमें, जिस भी चीज़ से हमें बजाना है, ब्लूटूथ से बजाना है तो उसके यहाँ पर वायर लगाएंगे, और अगर हमें इसे ऑक्स से बजाना है तो उसके वायर हम यहाँ पर लगाएंगे। इसके बाद दोस्तों ये जो वायर है ये हमारे स्पीकर के वायर हैं। आप देख सकते हैं एक साइड का ये है, दूसरे साइड का ये है। इस पर आप आठ इंच या दस इंच का स्पीकर बजा सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों ये हमारे वायर जो हैं ये वो वायर हैं जो कि हमारे ट्रांसफार्मर पर लगाना है। और यहाँ पर जो है दोस्तों ये वो वायर है जिसमें हमारे बेस, ट्रबल्स और वॉल्यूम के वायर हैं। लेकिन दोस्तों एक चीज़ आप समझ लीजिए कि यहाँ पर जो हमने ये कनेक्शन किया है ये तीनों ही वॉल्यूम पर हमने सिंगल वॉल्यूम वाले कनेक्शन किए हैं। ये वाला तो आप देख ही सकते हैं, ठीक है, बेस का है और इसके कनेक्शन यहाँ पर हमने तीन दे रखे हैं। इसके बाद में जो ये वॉल्यूम है ये ट्रबल्स का है, इसके कनेक्शन यहाँ पर दे रखे हैं। और जो सबसे ज़रूरी है वो है ये आवाज़ वाला। यहाँ पर हमने बेस, ट्रबल्स और आवाज़ के जो साउंड वाला वॉल्यूम लगाया है वो तीनों वॉल्यूम सिंगल चैनल वाले लगाए हैं, लेकिन इस पर हमने डबल चैनल की सप्लाई दी है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ग्राउंड हमारे यहाँ आ गया और जो हमारा ऑडियो है वो ये आ गया दोनों आईसी के लिए, ठीक है। दोनों आईसी के प्रिंट यहाँ पर हमने जंपर कर दिए हैं, आप देख सकते हैं। इसके बाद जो हमारा ऑडियो इन है वो यहाँ पर हमने दोनों चैनल के लेफ्ट और राइट के दोनों के यहाँ पर जंपर किए हैं, ठीक है। सप्लाई हमने यहाँ से दी है, जंपर हमने यहाँ की है, ठीक है। तो ऐसा करके आप जो हैं वो डबल वॉल्यूम की जगह सिंगल वॉल्यूम का यूज़ कर सकते हैं। आशा करता हूं दोस्तों ये कनेक्शन आपको अच्छी तरह से समझ में आ गए हैं। अगर समझने में कोई दिक्कत होती है तो आप इनका स्क्रीनशॉट बनाकर रख सकते हैं अपने पास और आप इसको अच्छी तरह से कनेक्शन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गुरुवार और रविवार शाम साढ़े पाँच बजे। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।